थाना खेरगड पोलिस एवं एसोजी सर्वलांस टीम ने संवक्त कारेवाई करते हुए विबिन थानों से चोरी की गई 21 बकरियों सहे 4 शातिर चोरों को गिरफतार किया अभ्युक्तों के कबजे से एक चार पईय वाहन एक मोटर साइकल नगदी दो मोबाईल और अवैद असला बना मत किया अभ्युक्त अरविंद एवं जनपत के विबिन थानों में करीब डेड़ दरजन अभ्योग पंजीकरत है वरिस्ट पुलिस अदिक्षक फिरोजबाद के निर्देशन में जनपत में चोर लुटेरों के विरुद चलाए जा रहे अभ्यान के अनुपालन में अपर पुलिस अदिक्षक ग्रामीड के पर्यविक्षड एवं शेत्रा दिकारी शिकोबाद के कुशल नेतरत्व में ठाना खेरगड पुलिस एवं एसोजी सर्विलान्स टीम ने सयुक्त कारिवाही करते हुए चेकिंग के दोरान मुगबिर की सूशना पर पांच शातिर चोरों को ग्रफतार किया अभ्युक्तों के कबजे से बता दे कुल 21 बकरी दो अदद तमंचा 315 बोर चार अदद जिंदा कार्तूस 315 बोर कुल 2040 रुपे और दो अदद मोबाइल घटना में प्रयोगत एक अदद चार पईया गाड़ी असंट हुंड़ी और एक अदद मो जो इनका जो सबसे शातिर है अरविंद जो फिरोजावाद दिनपत के राइल बजार थाने का रहने वाला है यही इसका में गैंग लीडर है और इसके साथ हमारी जो खैरगड और एक्सोजी के टीम ने पांच लोग आरेस्ट किया है इसे भी पांच लोग गैंग बनाकर प गरीब लोग अपनी बक्रियां अपने अपने घेर में खड़ी करते हैं वहां से रिकी करने के पश्चाति लोगों ने बक्रियों की चोरी की थी और वो सभी गरीब लोग काफी परशानते हम लोगों ने ततकाल उनके दर्द को देखते हैं इमिरेटली हम लोगों ने फैर क करने के बाद हमारी पूरी एसोजी की टीम भी अन्य क्राइम की तरह बकरी चोरी पर भी पूरी तरह से लगी और इसका पढ़नाम ये रहा कि आज ये हमारी जो एसेचो खैरगर्ड शिवशी कोहबा और एसोजी की जो टीम थी इसम लोगों ने मिल के संजुक्त पर्यास से इस इन लोग के पूशेशन से असलाई भी परामत हुए है दो गाडियां भरामत की गई है एक चार पईया गाड़ी है और दो पईया है बेसिकल इन गाडियों का प्रयोग इन लोग पहले घेर जहां पे बकरी रखी जाती थी उसको उसकी रेकी करने में किया करते थे इन लोग के बिरुद्ध भैस्चोरी के भी मुकदमे है तो इस प्रकार ये बहुत ही शातिर चोर गैंग को हम लोगों ने भी अरश्ट किया है और इनके पोजिशन से किस बक्रियां कुछ पैसे ये दो बाहन और कुछ वैदसलह है कुछ मोबाइस ये सारी चीज़ वरामद हुई है इन इसकी कीमत ज्यादा होती थी तो ये काफी दिनों से ये काफी इस तरह का अपराद कर रहे थे और बहुत बड़ी सबलता मिली है इनके खिलाब हम लोग गैंक्स्टर और इनकी प्रॉपर्टी एटेच्मेंट की विदर रही करें